हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो और चानल बी नाचरल बीफिट चानल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और अगर आपने हमारे चानल को अभी तक सब्सक्राइब दनी किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भुले जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपरली पहुचती रहे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले तो मैं आपको बात बताओ कि वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है और इंफॉर्मेटिव होने के साथ साथ बहुत ज्यादा interesting भी होना वाला है वहत ज्यादा knowledgeable भी रहने वाला है आपके लिए अगर आप teenagers हो या फिर या आगे भी हो मतलब बड़े भी हो फिर भी आपको यह वीडियो देखना बहुत ज्यादा जरूरी है तो वीडियो को लास्ट में रही है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो और आज का हमारा ँप्राविट पार्ट में हैRR SC überhaupt सब्कूएंब हो सकता है कि उनके प्राविट पार्ट में हैHS क्यूऀ होते हैं हाला कि जब मैं टीनेजर था तब मुझे भी यह सारे questions मतलब आते थे मेरे दिमाफ में और मैं बोट सोचता रहता था इन सब चीजों के बारे में और मैं बहुत ही जादा शाही टाइप का बंदा था तो मैं किसी को पूछना भी प्रेफर नहीं करता था सो बहुत जगा पर मैंने गूगल भी करके देखा था बड़ उस टाइम पर वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिली थी बड़ फ्रेंड्स बाद में मुझे पता चल गया था कि हमारे प्राइवेट पार्ट में हैर्स क्यूं होते हैं मैं आपको बता दू है कि अगर है कर भी सकते हैं ऐसको सकता है कि आपकी जो यह thinking है वो change हो जाए फ्रेंड्स मैं suggest करूंगा अगर आप teenagers हो या फिर आप adult भी हो तो भी आपको Caesar से cut करते रहना चाहिए hairs को blade या cream का use ना करें एक तो blade से आपको cut लगने के भी chances होता है प्लस जो वहां के hairs जो होते है hairs की growth जो होती है वो hard होने लगती है hard होने की वज़े से आपको बहुत सारी problem face करने पड़ती है eating और वहां पर मतलब बहुत जादा eating भी होती है sweating तो होती ही है और बहुत से लोग creams का भी यूज करते हैं जाकि मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि cream यूज करना गलत है अगर आपको ठीक लगे तो आप जरूर कर सकते हैं बट मेरी माने तो आप cream ना यूज करते हुए सीजर से cut कीजिए जिससे कि क्या हो आपके जो hairs है वो पूरी तरीके से cut ना हो clean shave वहां पर ना हो और clean shave ना होने के जिसे छोटे-छोटे parts में वहां पर hair रहना बहुत ही जादा जरूरी है so friends ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ यह तो आपको आगे पता चलेगा friends ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमारे private parts के जो hairs होते हैं वो हमें fungal infection से और bacterial infection से बचाने का काम करते हैं अब यह कैसे करत है मैं आपको बताऊंगा friends जब हम intimate करते हैं जब हम अपने partners के साथ intimate करते हैं अगर आपका partner normal है उसको किसी प्रकार का पंगल infection नहीं है या फिर bacterial infection नहीं है या फिर वह बहुत ही ज्यादा हाईजेनिक है वह अपने hygiene को maintain करके रखता है तो आपको कोई भी problem नहीं हो सकती है ब person normal नहीं है उसको fungal infection ही है भी है और साथ ही bacterial infection भी है ठीक है अभी बहुत से लोगों में यह भी बात आ सकते हैं कि ठीक है हम तो with protection कुछ चीजे कर रहे हैं तो हमें क्या problem होने वाली है protection तो है तो फिर तो हमें कुछ problem नहीं हो सकती बड़ फ्रेंड्स protection जो है वह आपका मतलब आपके एक पार्ट पर ही काम करती है बाकी का पार्ट तो open ही रहता है जो की intimate जैसे मान दीजे उस पार्ट को छोड़के बाकी का पार्ट तो cover नहीं करता है न प्रोडेक्शन बाकी का पार्ट तो ऐसे ही touch होता रहता है दूसरे person के skin में तो उसी के लिए हाँ पर hairs होते है कि वो पार्ट दूसरे person के पार्ट से touch ना हो और touch होकर उनके अगर body में किसी भी प्राकार का bacterial या fungal infection है वो आपके body में transfer ना हो blade से या फिर cream से clean shave करना prefer ना कीजिए अब बात कर लेते हैं अंडरांज में hairs क्यों होते हैं अंडरांज में friends hairs होते क्यों है इसका तो reason मुझे भी नहीं पता है बट यह मैं इतना बता सकता हूं कि यह hormonal hormonal changes के वज़े से होते हैं जब हम छोटे रहते तब तो हमें वहाँ पर hairs नहीं होते हैं अंडरांज में बट जब हम बड़े हो जाते हैं तब हमारे hormonal body के अंदर hormonal बहुत सारे changes हो जाते हैं इसके वज़े से फिर वह changes होने लगते हैं और friends body के और भी parts में hairs आना चलो हो जाते है hormonal changes के वज़े से ही हाला कि अंडरांज में body पे hairs होना ना होना कोई बड़ी बात नहीं है बट वहां कि अगर आप hair trim करना चाहो तो आप clean shave कर सकते हो friends जैसे कि मैंने बोला कि और भी body parts में हमारे hairs आते हैं जैसे कि अगर male है person तो उनको hairs मतलब दाड़ी पे और upper lip पर भी hairs आ सकते हैं अगर female है तो बहुत सारे females में भी ऐसा होता है कि उनको upper lip मे जादा hairs आते हैं तो वो parlor जाकर trim कर लेते हैं hairs को या फिर wax कर लेते हैं so I hope friends कि मैंने आप सभी के doubts clear किये हो अगर आपको और भी कोई doubt है तो please मुझे comment में बताईए मैं आपको उसका भी answer करने कि बहुत ही जल्द कोशिश करूँगा friends आप सभी को ये video अगर अच्छा लगा हो तो video को like किजे channel को subscribe किजे और मुझे ऐसे ही support करते रहिए और आपको किस topic पर वीडियो चाहिए आप किस topic पर वीडियो देना मतलब चाहते हो तो वो topic भी मुझे आप बता सकते हो comment में मैं उस topic पर भी video बनाने की पूरी कोशिश करूँगा तो मिलते है friends हमारे next video में तब के लिए bye bye and thank you so much for watching